Hello everyone, this is Doctor Seema and welcome you all on 30 days of WAT challenge. So आज के रिस्पॉन्सेज को पढ़ने से पहले आ, कल के एक दो कमेंट्स हैं जिसके बारे में एक बार हम बात कर लेते हैं। तो कल एक बच्चे ने कमेंट किया था कि मैम आप जब भी ये बोलते हैं कि ये आ, जो आपने सेंटेंस बनाया है इसको रिफ्रेम कीजिए या ये मीनिंगलेस सेंटेंस है, तो आप हमें एक सेंटेंस साथ के साथ बता दिया करो। तो जब जो मैं आपको नहीं बताती हूँ एक सेंटेंस, उसके पीछे लॉजिक ये है कि सपोज अगर एक वर्ड है वर्ड है डार्लिंग और मैंने आपको बोल दिया कि sisters are darling to their brothers, so अब ये वीडियो जितने लोग भी देख रहे होंगे उनके लिए ये डार्लिंग वर्ड से जो सेंटेंस बना है वो सारे इसी सेंटेंस को सही मान लेंगे और खुद से वो एक भी सेंटेंस को फ्रेम नहीं करेंगे। तो इस इसका नतीजा क्या होगा कि आप सब लोग उस पर्टिकुलर सेंटेंस को, उस पर्टिकुलर वर्ड से सेंटेंस को और कोई सेंटेंस आप नहीं फ्रेम करेंगे और उसी पे आप स्टक हो जाएंगे कि ये डार्लिंग वर्ड से ये जो मैम ने बोला यही सेंटेंस ठीक है। सो, ये चीज़ मैं नहीं चाहती हूँ। I want कि आप खुद से सोचें, आप खुद से सेंटेंस की फ्रेमिंग करें, आप अपना दिमाग लगाएं, आप अपने थॉट्स को, जो आपके इमोशंस हैं, जो आपकी फीलिंग है, जो आपका आइडिया है, आप उस चीज़ को सेंटेंस के फॉर्म में लिखें। That is why मैं आपको यहाँ पे ये बताती हूँ कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, किसका आ, कौन सही लाइन पे जा रहा है, किसको कौन से वर्ड्स को यूज नहीं करना है, किस तरह के सेंटेंसेस आपको लिखने हैं और कैसे नहीं लिखने हैं। सो, आपको इस चीज़ पे फोकस करना है कि आपको अपने अंदर के आइडियाज़ को सेंटेंस के फॉर्म में लेके आना है। ठीक है, तो अभी हम स्टार्ट करते हैं कमेंट रीड करना। तो पहला कमेंट हम पढ़ते हैं भास्कर ज्योति का। ओके, इन्होंने क्या लिखा है? Practice enhances hidden abilities. Okay, consistency develops good qualities. Self self introspection overcomes jealousy. Mutual discussion helps to resolve disputes. Okay, <clears throat> good बच्चा। अगला है कृष्ण सिंह का। इन्होंने क्या लिखा है? Strong persons are stable in every hardship और strong persons are stable in every situation और every hard situation. Okay, outdoor activities develop stamina. Good. Self assessment removes jealousy. Peaceful discussion comes with good solution. Okay, very good. Unity in diversity is beautiful picture of India. Okay, very good. अगला हम पढ़ेंगे <clears throat> तन्मय पांडे का पढ़ते हैं। क्या लिखा है इन्होंने? The ability to get up after a loss shows dedication towards goal. Okay, good. The all-rounder develop all-rounder development of personality helps become a better human being. Okay, तो थोड़ा सा इसको आप रिफ्रेम कीजिएगा। Jealousy can act as a motivating factor towards your aim. अब आपने अगेन यहाँ पे can वर्स can word का यूज किया है जो कि आपको नहीं करना है। ठीक है, a healthy discussion on any issue can help avoid confusion. Again आपने कैन का यूज किया है जो आपको नहीं करना है। आप लिख सकते हैं healthy discussion on any issues help to avoid confusion. ठीक है, तो आप इसको कैन को यहाँ से हटा देंगे या रिमूव कर देंगे। सोनम यादव का पढ़ते हैं। Introspection make us able to think clearly.
Okay. Generosity and cheerful attitude together contributes to develop magnificent personality. Magnificent personality. Okay. Being a little jealous sometimes motivates, motivates to go for an extra mile toward the goal. Very good. Things which undergoes the discussions always yield good and sorted result. Good. Last one is unity reflect the teamwork and can bring exceptional changes. Okay, good. बच्चे कैन का यूज आपको नहीं करना है। ओके, ऑफिशियल एनडीए वाला, ओके, इनका पढ़ते हैं। जय हिंद dear, I am able to tackle the hardest situation. Again ये क्या है? I am, ये एक पर्सनल सेंटेंस है, आपको पर्सनल सेंटेंसेस नहीं बनाने हैं, ठीक है। I am very honest, I am very emotional person. तो जो भी सेंटेंस आई से, ही से, किसी के नाम से शुरू होता है, आपको उन सेंटेंस को अवॉइड करना है, तो आप इसको रिफ्रेम करेंगे। आपका जो दूसरा है वो क्या है? Knowledge can develop one personality. अभी अगेन आपने कैन का यूज किया है, ठीक है, तो ये एक तरीके से इंजेक्शनल सेंटेंस है, तो आप इसको भी अवॉइड करेंगे। आदर्श का पढ़ते हैं, dedicated person is able to achieve his goals, ठीक है, dedicated person is able to achieve his goals, ठीक है। Consistency develop skill, good. Being religious, being religious reduces jealousy nature, good. Discussion helps to get better thoughts and ideas. Okay. Unity helps to face any difficult situation. Okay, right. Okay, Kamya का पढ़ते हैं, क्या लिखा इन्होंने? I know I am, I am able to qualify this NDA exam. ये क्या है? ये आप अपने बारे में बता रहे हैं, ये पर्सनल सेंटेंस है। और मैं हर वीडियो में आपको बताती हूँ कि आपको जो पर्सनल सेंटेंस है उनको अवॉइड करना है, ठीक है। आप क्या चाहते हैं हमें नहीं जानना, आप क्या सोचते हैं हमें वो जानना है कि आप क्या सोच रहे हैं। Again the PM Modi ji developed our India, ये क्या है? ये एक आप इंफॉर्मेशन बता रहे हैं, है ना। हमें इंफॉर्मेशन नहीं चाहिए, और चाहिए तो हमें आपके बारे में चाहिए, इंडिया के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं चाहिए, पीएम मोदी के बारे में नहीं चाहिए, हमें आपके बारे में चाहिए, ठीक है जी। अगेन आपने क्या लिखा है? Many people are jealous of my progress. आप इसको रिफ्रेम करेंगे। After dinner me and my family discuss about my future. ये सारे ही आपने पर्सनल सेंटेंस बनाए हैं और ऐसे सेंटेंसेस की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो आप बाकी वीडियोस देखेंगे, बाकी लोगों के कमेंट्स को भी देखेंगे और एक बार आप देखिए किस तरीके से बाकी लोग सेंटेंस बना रहे हैं और अपने सेंटेंस को उसी के अकॉर्डिंग आप रिफ्रेम करेंगे बच्चे। अच्छा, मनीष का पढ़ते हैं, इन्होंने भी सेम गलती की है। He is able to clear NDA exam. क्या है ये? ये पर्सनल सेंटेंस है, sorry. Again he wants to participate in India's development, he is not jealous, jealous of, jealous to his, कोई मतलब नहीं है इस सेंटेंस का, ठीक है बच्चा, jealous to his success. Okay.
मोनू का पढ़ते हैं, Monu Chanchal. Monu, okay, dedicated people able to achieve their dreams. Okay, development brings success and prosperity. Okay, jealousy create hindrance, jealousy create hindrance in progress. Okay, healthy healthy discussion prevent disputes. Okay, and last one is, ओहो, आज आप लोगों ने काफ़ी कम कमेंट किया हुआ है, क्या हो गया? सैटरडे में लोहड़ी सेलिब्रेट कर रहे थे इसलिए आप लोगों ने कमेंट नहीं किया, कल पढ़ाई लिखाई नहीं करी है आपने, प्रैक्टिस नहीं करी है। ओके, ऋतुज अंगारा का पढ़ते हैं, इन्होंने क्या लिखा है? I am able to develop O L Qs in me, personal sentence, ये आपको नहीं लिखना है, ठीक है। Chanchal had developed her efficiency power, again personal sentence. Our country is working to eliminate the jealousy among the world countries, you have to change this बेटा। ओके, अब हम कुछ कमेंट्स देखेंगे Learn with Sumit पर। Learn with Sumit पे भी बहुत सारे बच्चों के यहाँ पे भी कमेंट है। पहला कमेंट हम पढ़ते हैं, <clears throat> I am able to type this comment, personal sentence. I am working on personality to develop it. Again, he is jealous when he sees me doing study and he discuss about his work. Again सारे ही जो आपने बनाए हैं वो पर्सनल सेंटेंस है, आपने पर्सनल नाउन का यूज किया है, ठीक है, ये आपको अवॉइड करना है। गर्वित ने भी सेम मिस्टेक किया है, अगेन पर्सनल सेंटेंस है, ही का यूज किया है, वी का किया है, सी का किया है, ठीक है। ये भी एक तरीके से आप एक फैक्ट बता रहे हैं या एक इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, ठीक है। तो ये भी आपको एक इंजेक्शनल सेंटेंस है, इसको आपको इंफॉर्मेटिव सेंटेंस है, है ना, आप एक इंफॉर्मेशन दे रहे हैं तो आप इसको भी चेंज करेंगे। अगेन अर्जुन, आपने भी बच्चा ये तीनों में ही आपने आई, सी, वी इनका यूज किया है, तो ये पर्सनल सेंटेंस है, ये आप अवॉइड करेंगे। और ये आपकी प्रैक्टिस से ही होगा, आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आप उतना ज़्यादा अच्छा सेंटेंस बना पाएंगे, आप उतना एक्सप्लोर करेंगे अपने ही थॉट्स में, अपने ही आइडियाज़ में कि और आप क्या सोच सकते हैं, ठीक है। तो आपको प्रैक्टिस कर, करने की ज़रूरत है। नैतिक यादव का पढ़ते हैं, able, able means you have to chance to get success. क्या है, आप कहीं ना कहीं एक इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, मतलब बता रहे हैं, मीनिंग बता रहे हैं, ठीक है। आपको अपने आप क्या फील करते हैं, the moment आप सुन एक वर्ड आप सुनते हैं सक्सेस, तो आपके मन में क्या विचार आता है, क्या आइडिया आया सक्सेस को सुनते ही, क्या थॉट आया, पहला थॉट क्या था, क्या इमोशन है, किस तरीके से कनेक्ट कर पा रहे हैं आप, आपको वो सेंटेंस लिखना है, ठीक है बेटा, आपको डिस्क्राइब नहीं करना है। Second, NDA student have need to develop English communication skill. ये भी क्या है, आप या तो इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, इन्फॉर्मेशन ही है ये कि आप किसी को ज्ञान दे रहे हैं, कुछ बता रहे हैं कि ये करने की जरूरत है, ये आपको नहीं करना है। Never jealous to your competitor, ये भी आप एक, ये एक इंजेक्शनल सेंटेंस है, ठीक है। अगेन we, <clears throat> ये पर्सनल सेंटेंस हो गया। Current journey, I am able to do pushup, I am developing, we discuss, ठीक है। तो इस तरीके से आ, बहुत सारे लोगों के रिस्पॉन्सेज बहुत अच्छे भी हैं और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो अभी भी वही सारी गलतियां कर रहे हैं जो उनको नहीं करनी है। तो आप प्रैक्टिस करना शुरू कीजिए डेली की। अगर आप इन पांच को पांच सेंटेंस को फ्रेम करते हैं तो आप एक वर्ड से एटलीस्ट दो या तीन सेंटेंस फ्रेम किया करिए, आप प्रैक्टिस कीजिए। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आप जब भी कमेंट लिखने आते हैं, मैंने कल की वीडियो में बताया था, तो आप बाकी लोगों के कमेंट्स को देखा कीजिए कि बाकी लोगों ने उस पर्टिकुलर वर्ड से क्या क्या सेंटेंस फ्रेम किया है, क्या लिखा है। तो जब आप सारे लोग के रिस्पॉन्सेज से गो थ्रू हो जाएंगे बाकी लोगों ने क्या लिखा है, तो आपको भी बहुत सारे आइडियाज़ आएंगे। और हो सकता है कि जो आप सोच रहे थे या जो आइडिया आपको आ रहा था लेकिन आप उसको एक सेंटेंस में नहीं लिख पाए, वो मे भी आपको वहाँ पे आ, किस किसी के किसी और के रिस्पॉन्सेस में दिख जाए, सो आपको ही हेल्प होगा। तो प्लीज़ मेक श्योर कीजिए कि जब भी आप कमेंट लिखने आते हैं आपके पास पाँच से दस मिनट का टाइम हो, सो that कि आप बाकी लोगों के कमेंट को एक बार रीड आउट कीजिए और एक बार देखिए कि बाकी लोगों ने क्या सेंटेंस बनाया है, इससे आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प होगी, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे कल की वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।